अब इसके बाद हम देखते हैं वर्षा जल संग्रहण। वर्षा या रेन वाटर हार्वेस्टिंग जिसे हम कहते हैं। वर्षा जल संग्रहण की जब हम बात करते हैं तो वर्षा के जल को, वर्षा के द्वारा वर्षा ऋतु में जो हमें जल प्राप्त हो रहा है, उस जल को रोकना और उसका भंडारण करने की जो विधि है, इसे हम क्या कहते हैं? वर्षा जल संग्रहण या रेन वाटर हार्वेस्टिंग या रेन वाटर मैनेजमेंट हम कह सकते हैं इसे। अब हम ये देखते हैं कि वर्षा के जल को संग्रहण करने के क्या-क्या लाभ होते हैं, है ना। हमने भी थोड़ी देर पहले ही बात की थी कि बारिश का जो पानी है वो हमें एकदम फ्री मिलता है, उसके लिए हमें किसी भी प्रकार का कोई शुल्क नहीं देना पड़ता। ये प्रकृति के द्वारा दिया गया हमें मुफ्त उप-, उपहार कह सकते हैं हम। तो जो ये जल हमें प्राप्त हो रहा है वर्षा के माध्यम से, उसे हम उचित रूप से आ, कुशल प्रबंधन के द्वारा संरक्षित रख के अपने जल संसाधन की जो समस्या है उसे बहुत हद तक दूर कर सकते हैं। क्या-क्या लाभ हो रहे हैं इससे? हम आ, पानी की उपलब्धता को आ, बढ़ावा मिलता है या पानी की उपलब्धता इससे बढ़ती है। साथ ही साथ हम देखेंगे जो हमारा भूमिगत जल का स्तर है वो भी ऊपर होता है। आजकल आप सुनेंगे कि हर जगह जो रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम लगाने की बात कही जा रही है, चाहे आपका घर बन रहा हो या किसी भी प्रकार की कोई बिल्डिंग है। पहले क्या होता था कि बारिश का पानी सब, जब मानव का बहुत अधिक विकास नहीं हुआ था तब की हम बात नहीं कर रहे हैं, तब तो सड़कें भी पक्की होती थी, लोगों के घर के आंगन भी मिट्टियों के होते थे, तो जो बारिश का पानी है वो मिट्टियों के अंदर सोख लिया जाता था, भूमिगत जल के रूप में स्टोर हो जाता था। लेकिन अब जब मानव ने बहुत अधिक विकास कर लिया है तो हम क्या देख रहे हैं, छतें पक्की हैं, हमारी आंगन, हमारे जो आंगन हैं वो भी सीमेंटेड या कंक्रीटीकरण उसका कर दिया गया है, टाइल्स बिछा दिए गए हैं। हम आ, जब सड़कों की बात करते हैं तो उनका भी कंक्रीटीकरण कर दिया गया है, नालियां, पक्की नालियों का निर्माण कर दिया गया है। तो क्या होगा, बारिश का जो पानी नीचे आ रहा है धरातल पर, वो भूमिगत जल के रूप में स्टोर हो ही नहीं पाता और ऐसे ही वो बहकर व्यर्थ हो जाता है। तो इसके लिए हमें क्या सिस्टम अपनाना चाहिए, रेन वाटर हार्वेस्टिंग का। हम हमारे छतों में, घर की छतों में जो पानी या किसी भी ऑफिस की बिल्डिंग की छत में जो पानी है, कोई भी बिल्डिंग है ना, हाँ, बारिश का पानी जो छत में स्टोर होता है उसे हम एक पाइप के माध्यम से ज़मीन की सतह से उसको अंडरग्राउंड कर दें, ताकि वो पूरा पानी जाकर धरातलीय सतह के नीचे चला जाएगा। तो इससे क्या होगा, कि हमारे भूमिगत जल का जो स्तर है वो लेवल बना रहेगा। अभी हमने थोड़ी देर पहले बात भी की थी कि पहले जहाँ पर हम हैंडपंप की खुदाई कर रहे हैं, किसी भी प्रकार के बोरवेल की जो खुदाई कर रहे हैं, तो हम देखते थे कि हमारे आसपास जो है 40 से 50 फीट की गहराई पर हमें पानी उपलब्ध हो जाता था। लेकिन अभी हम क्या देखते हैं कि लगभग 300 से 400 फीट की गहराई तक भी हम खुदाई करते हैं तो हमें पानी उपलब्ध नहीं हो पाता, या पानी उपलब्ध हो भी जाता है तो वो पानी जो है पीने के लायक नहीं रह जाता है, नहीं रहता है, क्योंकि हमने बात की थी भूमिगत जल का स्तर नीचे जाएगा तो पानी की या जल की क्वालिटी में जो है वो वो क्वालिटी खराब हो जाएगी, क्योंकि उसमें विषैले और रासायनिक पदार्थों की अधिकता हो जाती है। तो वर्षा जल के इस प्रकार संग्रहण करके हम भूमिगत जल के स्तर को कायम रख सकते हैं या उसका स्तर जो है वो ऊपर बना बढ़ा सकते हैं। साथ ही साथ हम देखते हैं कि जो अभी हमने बात की फ्लोराइड्स हो गए या अलग-अलग प्रकार के जो नाइट्रेट्स हैं या विषैले और रासायनिक जो पदार्थ हैं, विभिन्न प्रकार के जो प्रदूषक हैं, उनको कम करने के कम करके हम वहाँ के जल की गुणवत्ता को बढ़ा सकते हैं, क्योंकि भूमिगत जल का स्तर बढ़ जाएगा, पानी की मात्रा अधिक हो जाएगी, तो इन सारे रासायनिक पदार्थों की मात्रा भी उसमें कम हो जाएगी और जल जल की जो क्वालिटी है वो अच्छी हो जाएगी। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट, इसके माध्यम से हमारा एक और लाभ है कि हम मिट्टी के होने वाले अपरदन को और बाढ़ को रोक सकते हैं। साथ ही साथ इन सब के अलावा भूमिगत जल को निकालने में हमने बात की थी ना कि जब पानी का लेवल नीचे चला जाता है तो हम कई फीट की गहराई तक भी खुदाई करते हैं तो हमें पानी उपलब्ध नहीं हो पाता। तो जब हम कम गहराई तक खुदाई करेंगे तो छोटे पंप से तो हमारा काम चल जाएगा, लेकिन बहुत अधिक गहराई पे हमें खुदाई करनी होगी तो हमें बड़े पंप लगाने की आवश्यकता होती है, बड़े मशीनों की आवश्यकता होती है और बड़े मशीनों के लिए हमें अधिक बिजली, अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है। तो जब भूमिगत जल स्तर का स्तर जो है ये ऊपर हो जाएगा तो हमारा काम छोटे मशीनों से चल जाएगा और इस प्रकार से हम अपने विद्युत, बिजली या ऊर्जा की भी बचत कर सकते हैं। तो वर्षा जल के संग्रहण को आ, हम किस प्र, आ, किस किस प्रकार से, किन विधियों से इसका संग्रहण कर सकते हैं? तो तालाब हैं, कुएँ बनाकर हम वर्षा जल का संग्रहण कर सकते हैं। जगह जगह तालाब की खुदाई कर दें, कुओं की खुदाई कर दें तो वर्षा का जो जल है वो उसमें भर जाएगा, उसमें स्टोर हो जाएगा। इसके बाद इसके बाद हम देखते हैं जो सर्विस कूप है, है ना, सर्विस कूपों के द्वारा भी हम घर की जो छतें हैं या ऑफिस की छतें हैं, किसी भी प्रकार की जो बिल्डिंग की छतें हैं, वहाँ पर जो जल स्टोर होता है उन जलों का संग्रहण भी हम सर्विस कूपों के माध्यम से कर सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं पुनर्भरण जो कूप हैं, है ना, इनके द्वारा वर्षा जल का संग्रहण किया जा सकता है, मतलब कुओं को फिर से भरना, उसमें पानी की, पानी का जो लेवल है उसको बनाए रखकर। इसके बाद हम देखते हैं जो जल संभरण प्रबंधन की हमने बात की थी, वाटर शेड मैनेजमेंट की, इसके द्वारा भी पक्के कुएँ बनाकर और चेक डैम बनाकर हम क्या कर सकते हैं, वर्षा जल का संग्रहण किया जा सकता है। और इसके साथ साथ सबसे महत्वपूर्ण जो हमने भी बात की थी कि न, बहुत सी जो नदियाँ हैं, विशेषकर जो हमारे उत्तर भारत की नदियों की जब हम बात करेंगे तो इसमें हम देखते हैं कि पानी का सतह जो है वर्षा ऋतु में बहुत ऊपर चला जाता है और बहुत बड़ा जो क्षेत्र है वो बाढ़ की चपेट में आ जाता है। तो हम नदियों को जोड़कर, नदियों को जोड़ देंगे, अलग-अलग नदियों को जोड़ने का कार्यक्रम हम या ये योजना बना सकते हैं, जिसके माध्यम से भी हम वर्षा जल या उसमें नदियों में जो एक्स्ट्रा ओवरफ्लो वाला जो जल होता है उसका मैनेजमेंट बहुत अच्छी तरह से कर सकते हैं। और इससे हम उसके आसपास के इलाके में, क्षेत्र में जो बाढ़ की समस्या उत्पन्न होती है उससे भी बचा जा सकता है। और जिन नदियों में पानी की समस्या, जैसे विशेषकर जो मौसमी नदियां हैं जो ग्रीष्म ऋतु में सूख जाती है या पानी की कम, कमी वाली समस्या से जो नदियां जूझती हैं, तो जब हम इन नदियों को जोड़ने का की योजना बनाएंगे तो हम इस समस्या से भी निजात पा सकते हैं। तो हमने देखा कि हम अपने जल संसाधन का कुशल प्रबंधन और इसके द्वारा हम इसका संरक्षण किस प्रकार से कर सकते हैं। हम अपने देश में देखते हैं कि जल संसाधन की एक प्रमुख समस्या है, जिसमें हमने बात की थी मानसून जो हमारा अनियमित है और अनिश्चित है, है ना। कभी ये बहुत जल्दी आ जाएगा, कभी देर से आएगा, कभी बहुत कम मात्रा में बारिश करता है, कभी इतनी बारिश कर देता है कि एक बहुत बड़ा क्षेत्र जो है वो बाढ़ की चपेट में आ जाएगा, कभी बहुत बड़ा क्षेत्र या पूरे देश में सूखे या अकाल की स्थिति पड़ जाती है। तो आ, ये स्थिति जो अनियमितता और अनिश्चित अनिश्चितता वाली है, तो इसके कारण हम देखते हैं कि हमारे देश में एक तो आ, हम ये कह सकते हैं कि जल जो है उसको प्रदूषण से भी हमें बचाना है, जिसके कारण जो हमने बात की थी कि हमारा जो 100% में सिर्फ 3% जल जो है ये हमारे उपयोग के लायक उपलब्ध है, तो इतनी मात्रा को भी हमें संरक्षित करके या इसे बचा कर चलने की ज़रूरत है, ताकि हम अपने भविष्य के लिए, आने वाली पीढ़ी के लिए इसको बचा कर रख सकें।
साथ ही साथ जो पेयजल की समस्या है, है ना, इससे भी हम निजात पा सकते हैं। सिंचाई के लिए जल उपलब्ध करा सकते हैं, उद्योगों के लिए या अन्य कार्यों के लिए जल की उपलब्धता हम इसके माध्यम से करा सकते हैं। तो आवश्यकता है हम आपके और हमारे जागरूक होने की, जिस हम जागरूक होंगे तो अपने संसाधन को सुरक्षित और संरक्षित रख पाएंगे। अब इसी कड़ी में हम देखते हैं कि हमारे देश में जल संसाधन के संरक्षण या प्रबंधन के लिए क्या कार्य किए जा रहे हैं। तो इसमें महत्वपूर्ण है आपका भारतीय राष्ट्रीय जल नीति, जो 2002 में बनाई गई है। और इसमें आ, मतलब इसका उद्देश्य क्या था या इसमें किस बात को प्राथमिकता दी गई थी, हम ये देखेंगे कि स्वतंत्रता के बाद से ही जो हमारी पंचवर्षीय योजनाएं, पंचवर्षीय योजनाओं का निर्माण किया गया देश, देश के विकास के लिए, तो उसमें ये देखा गया कि हमारे देश की लगभग दो तिहाई जनसंख्या जो है वो कृषि कार्य में लगी हुई है या उनका भरण पोषण, जीविकोपार्जन जो है वो आपके कृषि के माध्यम से ही होता है। तो ये आवश्यकता महसूस की गई, चूँकि हमारे भारत में मानसूनी वर्षा होती है और मानसून जो है वो हम सभी को पता है कि अनियमित है और अनिश्चित है। तो इस कारण से इस पंचवर्षीय योजनाओं में ये महसूस किया गया कि हम मानसून पर डिपेंड नहीं रह सकते और हमें सिंचाई के लिए उचित व्यवस्था करनी पड़ेगी ताकि हमारे, हमारे देश की जो जनसंख्या है उसकी खाद्यान्न आपूर्ति के लिए हम उसके उत्पादन को बढ़ा सकें और उत्पादन को हम तभी बढ़ा सकेंगे जब यहाँ पर सिंचाई की उपलब्धता होगी, सिंचाई की व्यवस्था होगी। तो जो भारतीय राष्ट्रीय जल नीति जिसका निर्माण 2002 में किया गया, इसमें प्राथमिकता इस बात को दी गई कि सबसे आवश्यक बात यह है कि लोगों को पेयजल की आपूर्ति होनी चाहिए। भाई हम कहते हैं जल है तो जीवन है, जल ही नहीं रहेगा तो हमारा जीवन कहाँ से होगा, है ना। तो सबसे महत्वपूर्ण आवश्यकता जो है वो पेयजल की है और इस जल नीति में भी जो सबसे प्रेफरेंस दिया गया वो है आपके पेयजल को, कि भाई प्रति व्यक्ति, हर व्यक्ति को पीने के योग्य पानी जो है उपलब्ध होना ही चाहिए, जो उसके जीवन के लिए आवश्यक है। पेयजल के बाद सिंचाई को प्राथमिकता दी गई कि पहले तो पेयजल उपलब्ध होना चाहिए, पीने योग्य पानी, उसके बाद सिंचाई के लिए जल की उपलब्धता होनी चाहिए और सिंचाई के बाद जल शक्ति, मतलब जल के माध्यम से जो विद्युत उत्पन्न की जाती है या विद्युत ऊर्जा जो उत्पन्न की जाती है, तो सिंचाई के बाद अगली प्राथमिकता जो है ऊर्जा के लिए जल की उपलब्धता। और इसके बाद फिर नौकायन के लिए, नौकायन के बाद औद्योगिक कार्यों के लिए उद्योगों में जो पानी की आ, मात्रा की आवश्यकता होती है तो औद्योगिक कार्य के लिए उसके बाद उसे प्राथमिकता दी जाएगी और औद्योगिक कार्यों के बाद फिर अन्य कार्यों के लिए पानी की उपलब्धता होनी चाहिए। तो सबसे प्रमुख बात थी पेयजल, प्रमुखता इसमें दी गई राष्ट्रीय जल नीति में पेयजल को। अब इसकी विशेषताएं क्या-क्या थी, तो इसमें हम देखेंगे जल जो आवंटन किया जाएगा प्रति व्यक्ति, उसमें जो पहली प्राथमिकता थी वो हमारी जो मानव प्रजाति है, है ना, और अन्य जो प्राणी हैं उन्हें पीने के लिए पानी उपलब्ध होना ही चाहिए। इस बात को सुनिश्चित किया गया कि जल आवंटन में पहली प्राथमिकता मनुष्य के साथ-साथ अन्य प्राणियों को पीने के लिए पानी उपलब्ध हो। फिर ये देखा गया कि लगातार जो हमारे धरातल पर जल उपलब्ध है या हम जिसे धरातली जल, सतही जल कह रहे हैं, और उसके साथ-साथ जो भूमिगत जल है उसकी गुणवत्ता की लगातार नियमित जांच होनी चाहिए कि वो आ, पानी या जो जल है वो हमारे उपयोग के योग्य है या नहीं। इसके बाद फिर ये निश्चित किया गया कि भूमिगत जल का जो शोषण हो रहा है, है ना, उसका सीमि-, उसे सीमित और नियमित करने के लिए उचित उपाय करने चाहिए। जैसे हम देख रहे हैं भाई कि पानी हमने लगातार धरती को छील दिया है, है ना, चाहे हम खनन कार्य कर रहे हैं, खुदाई कर रहे हैं, है ना, और चाहे हम बोरवेल, तो आप देखेंगे कि एक ही एक किलोमीटर के दायरे में कई बोरवेल जो हैं वो लगे हुए हैं, तो कितना पानी खींचेगा ना। और आप ये देखेंगे कि कहीं पास स्थित जो दो बोरवेल जहाँ पर लगाए गए हैं, तो हम ये देखेंगे कि आसपास के दो तीन क्षेत्र में वहाँ पर पानी पहुँच ही नहीं पा रहा है। तो पानी की उपलब्धता होगी कहाँ? हम तो पूरा पानी जो है वो खींच ले रहे हैं मशीनों के माध्यम से, और ना हम पौधे लगा रहे हैं, कोई वनस्पति आवरण हम नहीं कर रहे हैं, पक्की सड़कें लगातार बनाते जा रहे हैं। हर तरीके से हम जो हमारा जल जहाँ पर संग्रहित होगा वो सारे रास्ते हम बंद करते जा रहे हैं और भूमि में जो उपलब्ध जल है उससे लगातार अपने उपयोग के लिए खींचते जा रहे हैं। तो कितनी मात्रा में ये उपलब्ध होगा ना, उसकी मात्रा तो सीमित है। हमने बात की थी जितनी जो तीन प्रतिशत हमारे पास जल उपलब्ध है उसकी मात्रा सीमित है, लेकिन जनसंख्या जो है वो लगातार बढ़ती जा रही है और वो बढ़ती हुई जनसंख्या अपने हर तरह के उपयोग के लिए, हर सुख सुविधाओं के उपयोग के लिए लगातार जल का उपयोग जो है वो कर रही है और बेतरतीब उपयोग कर रही है। उसका कोई, हम ये कह रहे हैं, उसके संरक्षण की बात उसके पास की ही नहीं जा सकती। तो हम ये देखते हैं कि लगातार जो भूमिगत जल का स्तर नीचे जा रहा है, उस, उसमें लगातार जो उसके साथ शोषण किया जा रहा है उसे उसके लिए एक उचित उपाय या उचित जो पॉलिसी है वो बनाई जानी चाहिए। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं कि जल के बचाव के लिए लोगों को जागरूक किया जाना चाहिए, है ना। हम लगातार बहुत ज़्यादा नहीं जाएंगे, हम अपने घरों में ही देखते हैं, हम ब्रश कर रहे हैं, नल खुला छोड़ दिया है। आजकल सिंक या बेसिन की जो, बेसिन का जो चलन है, ये पानी की आ, हम ये कहें कि बहुत ज़्यादा इसे पानी को व्यर्थ किया जाता है, नष्ट किया जाता है। हम ब्रश कर रहे हैं, नल खोल दिया है, हम बर्तन साफ़ कर रहे हैं, नल खोल के साफ़ कर रहे हैं, तो ये क्या है, इसमें पानी जो है बहुत व्यर्थ बह जाता है। तो इसे हमें अपनी ज़रूरत के हिसाब से ही उपयोग करना चाहिए। हम बहुत ज़्यादा दूर नहीं जा रहे हैं, हम अपने घरों की ही बात करेंगे तो हम देखते हैं कि हमें ज़रा सा भी अवेयरनेस नहीं है या इस बात का ज्ञान हमें बिल्कुल भी नहीं है कि हमारी भावी पीढ़ी या आने वाली पीढ़ी के लिए हमें जल की समस्या से किस हद तक जो है वो जूझना पड़ेगा। तो सबसे ज़रूरी बात यह है कि आ, या इस जल नीति में भी इसी बात को फोकस किया गया कि लोगों को जागरूक किया जाना बहुत आवश्यक है कि वो जल का बचाव करें। हर व्यक्ति अपने स्तर पर जल का बचाव करेगा तो हमें बहुत बड़ी योजना या किसी भी प्रकार के नियम की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद हम देखते हैं सिंचाई और अन्य कार्यों के लिए पेयजल का सीमित उपयोग किया जाना चाहिए। जैसे हमने बताया ना, घर का घर का जो हम कपड़ा धो रहे हैं, है ना, या बर्तन जो धो रहे हैं, सब्जियां धो रहे हैं, हम एकदम अपने व्यक्तिगत स्तर पर ही बात कर रहे हैं, हम बहुत बड़े ऊंचे लेवल तक भी नहीं जाएं, तो व्यक्तिगत स्तर पर हम बात करेंगे तो जो घरों में भी ये उपयोग किया जाता है उस पानी को हम व्यर्थ फेंक देते हैं, तो उसे हम ऐसे ही ना फेंक कर अपने घर का जो हमारा गार्डन है, हमने जो बागवानी लगाई है, या हम पौधों को क्यों ना दे दें, है ना, या आंगन का फर्श धोने में इस पानी का हम उपयोग क्यों ना करें। तो इस प्रकार से हम छोटे स्तर से ही जल का जल को बचा कर या हम ये कहें कि इसका उचित प्रबंधन, कुशल प्रबंधन हम व्यक्तिगत स्तर पर ही करके देश पर अपने जो ये हमारी समस्या मंडरा रही है जल संसाधन की कमी, या हम ये कहें कि पेयजल के लायक या उपयोग के लायक जो जल की समस्या से हम जूझ रहे हैं, इससे हम बहुत हद तक बचा सकते हैं और इसका उचित प्रबंधन जो है कर सकते हैं। तो ये हो गई हमारी भारतीय राष्ट्रीय जल नीति जो 2002 में बनाई गई। और इसके बाद एक और जो योजना है जिसे जल क्रांति अभियान कहा जाता है, ये 2015-16 से शुरू किया गया है और इसका महत्वपूर्ण उद्देश्य था इस अभियान का कि प्रति व्यक्ति जो जल की उपलब्धता है कि हर व्यक्ति को पेयजल के लिए उसके उपयोग के लिए जल की उपलब्धता को सुनिश्चित करना।
तो ये बात हो गई कि शासन के द्वारा, सरकार के द्वारा देश पर, राष्ट्रीय स्तर पर, केंद्रीय स्तर पर या राज्य स्तर पर जो योजनाएँ चलाई जा रही हैं या जो कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं जल संसाधन के प्रबंधन के लिए और उसके संरक्षण के लिए। तो हमने अभी जैसे बात की कि सबसे अधिक आवश्यकता इस बात की है कि हम आ, सभी व्यक्तियों को, समाज के प्रत्येक व्यक्ति को जागरूक होना पड़ेगा और अपना जो हमारा जल संसाधन है उसके प्रबंधन के लिए, उसे सुरक्षित रखने के लिए, उसे संरक्षण के लिए हमें व्यक्तिगत तौर पर ही ये प्रयास जो है वो किए जाने चाहिए, तभी कोई भी योजना सफल हो सकती है, कामयाब हो सकती है। तो आपके बोर्ड परीक्षा के हिसाब से भी आपको ये देखना है कि पूछा जा सकता है कि राष्ट्रीय, भारतीय राष्ट्रीय जल नीति की कौन-कौन सी विशेषताएँ हैं, या आपसे पूछा जा सकता है कि आप जल संसाधन के संरक्षण या प्रबंधन के कौन-कौन से उपाय हैं। छोटे प्रश्न के रूप में आपसे पूछा जा सकता है वाटरशेड मैनेजमेंट क्या है, या जल संभर प्रबंधन क्या है, या वर्षा जल संग्रहण किस प्रकार से किया जा सकता है और इसकी क्या-क्या विशेषताएँ हैं। तो छोटे प्रश्न और बड़े प्रश्नों के हिसाब से भी आप आपको इस चैप्टर को ऐसे तैयार करना है। फिनिश अब।